Hi, this is Vidya Balan and you're watching Expose India.
Jammu Kashmir के पुलवामा जिले के त्राल में सुरक्षा बलों ने कई घंटे चली मुठभेड़ के बाद दो आतंकियों को मार गिराया। वहीं इस दौरान एक पुलिसकर्मी मंजूर अहमद भी शहीद हो गए, जबकि सेना के दो जवान और एक C R P F constable भी घायल हुआ है। इस मुठभेड़ में मारे गए आतंकियों की पहचान आकिब मौलवी और जैश ए मोहम्मद के आतंकी ओसामा के रूप में हुई है। आपको बता दें कि आतंकवादी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन का सदस्य बुरहान वानी इसी क्षेत्र का रहने वाला था। दरअसल सुरक्षा बलों को यहां एक मकान में हिजबुल मुजाहिदीन के चार पांच आतंकवादियों के छुपे होने की सूचना मिली थी, जिसके बाद सेना ने इलाके में तलाशी अभियान चलाया और शाम के समय सुरक्षा बलों ने शक के आधार पर एक मकान को घेर लिया, जिससे बौखलाए आतंकियों ने गोलीबारी शुरू कर दी, जिसके बाद सेना ने जवाबी कार्रवाई की और दो आतंकियों को मार गिराया।
We had a specific input about uh, presence of terrorists uh, in Tral area, and uh, last evening the encounter started. There was a contact and uh, we uh, have killed two terrorists. Uh, it was a joint operation by J and K police and security forces, and uh, mm, two terrorists have been killed. One of them is a commander, another is a Pakistani foreign terrorist, and uh, unfortunately we have lost one uh, Jawan of the S O G J and K police.
Hi guys, this is Alia Bhatt. You're watching Expose India. Keep watching.